Hello my beautiful souls, welcome back to my channel Tarot with Shivi triple eight. Guys, reading को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से बोलना चाहूंगी, अगर आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो गाइस प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को। गाइस ये एक जनरल रीडिंग है तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, तो आप इस रीडिंग को पॉजिटिव वे में लीजिएगा, जितना आपसे रेजोनेट हो उसे रखिए, बाकी को इग्नोर कीजिए। और गाइस ये एक Timeless रीडिंग है तो जब भी आप इस रीडिंग तक पहुंचेंगे तब आपसे ये रेजोनेट करेगी। और ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइन के लिए, तो आपका जो भी ज़ोडिएक साइन हो ये रीडिंग भी आपसे मैच जरूर करेगी। गाइस ये reading married, unmarried, male, female कोई भी देख सकता है, जेंडर स्पेसिफिक बिल्कुल भी नहीं है। ओके, चलिए गाइस करते हैं आपकी रीडिंग को स्टार्ट। देखते हैं कि अचानक क्या हो सकता है इस हफ्ते आपकी लाइफ में। ओके, ये वीकली प्रेडिक्शन है, देखने की कोशिश करते हैं। गाइस वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। ओके, और गाइस मेरा दूसरा चैनल भी है साइकिक टैरो Shivi ट्रिपल एट के नाम से, उसका चैनल उस चैनल का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। गाइस अगर आप न्यू आए हैं मेरे चैनल पर तो उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, वहां पर मैं गाइडेंस वीडियोस को अपलोड करती हूँ ताकि आपकी हेल्प हो सके। Okay, let's start your reading. तो क्या होने वाला है इस हफ्ते इस हफ्ते में आपके साथ, राइट, देखने की कोशिश करते हैं। Trickery, forgiveness, miracle, recovery, service, <clears throat> impasse, facade, instinct, <clears throat> renewal and impartiality, grief, Okay okay, क्या हो सकता है अचानक इस हफ्ते आपके साथ? देखिए गाइस, यहाँ पर आ, यहाँ पर मैं देख रही हूँ कि कोई आपकी तरफ आ रहा है, ठीक है। एम्पास कार्ड के साथ कोई न्यू पर्सन आपकी लाइफ में आ रहे हैं, ठीक है। हो सकता है कि आपने यूनिवर्स से किसी न्यू पर्सन के लिए बोला है कि आप किसी नए इंसान को अपनी लाइफ में चाहते हैं, ठीक है। कोई न्यू इंसान आपकी लाइफ में आ रहे हैं। ट्रिकरी कार्ड के साथ मुझे ऐसा लगता है गाइस कि यहाँ पर जो मेरे व्यूअर्स हैं उनके मन में एक डर मुझे नजर आ रहा है। उनको ऐसा लगता है कि लोगों ने हमेशा उनका एडवांटेज लिया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं इसकी बास्केट में काफी सारे फ्रूट्स हैं, ठीक है, और यहाँ पर ये जो है ड्रैगन वो इसके फ्रूट्स लेने की कोशिश कर रहा है, राइट। तो यहाँ पर you know आपको ऐसा लगता है कि आपका हमेशा ही लोगों ने एडवांटेज लेने की कोशिश की है, ओके, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है गाइस कि यहाँ पर कोई एक ऐसा इंसान आपकी लाइफ में यूनिवर्स के थ्रू भेजा जा रहा है जो काफी लॉयल भी है और जो आपको सपोर्ट करेगा, ठीक है। अभी तक हो सकता है लोगों ने आपका एडवांटेज लिया हो, लेकिन ये इंसान जो भी आ रहा है ये आपको डेफिनेटली यहाँ पर सपोर्ट करने वाला है, ठीक है। ये आपके सोल ग्रुप का कोई, कोई मुझे नजर आ रहा है एम्पास कार्ड के साथ, ठीक है, ऐसी एनर्जी है। फॉरगिवनेस कार्ड के साथ मुझे ऐसा लग रहा है गाइस कि you know आप लोगों को माफ भी कर रहे हो और लोगों से माफी मांग भी रहे हो, ठीक है, आ, माफ कर रहे हो आप लोगों को। ऑल्सो मैं ये देख रही हूँ कि एंसेस्ट्रल सपोर्ट है गाइस आपके पास, ठीक है, आपके दादाजी, आपके नाना जी, ठीक है, इनका सपोर्ट मुझे लग रहा है कि आपके पास बहुत स्ट्रांग है इस हफ्ते में। अगर ये ये you know इनकी डेथ भी हो गई है तो भी ये आपको प्रोटेक्ट करते हैं, ठीक है, ऐसा मुझे यहाँ पर लग रहा है, ठीक है। इनका जो इनकी जो ब्लेसिंग है वो डेफिनेटली आपके ऊपर बनी हुई है, ठीक है। ये आपको हर बुरी चीज से, हर बुरे इंसान से बचाकर वापस लेकर आ जाते हैं। ये किसी भी ऐसी जगह पर आपको जाने नहीं देते जहां पर आपका कुछ गलत हो सकता है। आप उसी दिशा में आगे बढ़ेंगे या फिर उसी जगह पर कदम रखेंगे जहां पर आपको प्रोटेक्ट कर लिया जाएगा, ओके। यहाँ पर मिरेकल कार्ड के साथ आपके इंट्यूशंस आपको गाइड कर रहे हैं। इस हफ्ते में कोई चमत्कार आपकी लाइफ में हो सकता है जो अनएक्सपेक्टेड होगा, जो शायद आपने सोचा भी ना हो, ठीक है। मतलब ये इतना इंस्टेंट होगा कि you know आप सोच भी नहीं पाएंगे और आपके इंट्यूशंस कहीं ना कहीं आपको बता रहे हैं कि कुछ होने वाला है, something big is going to happen, right. यहाँ पर इस तरह की एनर्जी है, something big is going to happen. यहाँ पर आप लोग कोई मिरेकल देखने वाले हो गाइस, ठीक है। यहाँ पर एक मिरेकल आप देखने वाले हो इस हफ्ते में, अनएक्सपेक्टेड होगा गाइस ये, लेकिन आपके इंट्यूशंस आपको गाइड कर देंगे। हो सकता है आपको ड्रीम्स के थ्रू मैसेजेस मिल जाएं, फाइन। यहाँ पर रिकवरी का कार्ड है, सो आपकी लाइफ में बहुत तेजी से रिकवरी होना स्टार्ट हो गई है, because आपको जितना दुख देखना था आप देख चुके हैं, ठीक है, जितना आपको सफर करना था आपने कर लिया। Now it's time कि आपका रिन्यूअल हो, आपकी लाइफ पूरी तरीके से चेंज हो, ट्रांसफॉर्म हो, आप एक नई जिंदगी में कदम रखें और बहुत खुश रहें अपनी लाइफ में। उसके लिए यहाँ पर यूनिवर्स की तरफ से तोहफे में कोई एक इंसान आपकी लाइफ में भेजा जा रहा है, ठीक है। और यहाँ पर मुझे ऐसा भी लग रहा है जैसे you know आप जो भी नया स्टार्ट करोगे उसमें काफी रोशनी है, काफी पॉजिटिविटी है, ग्लो करोगे गाइस, शाइन करोगे आप, ठीक है। आप अपनी जिंदगी खुलकर जियोगे, ठीक है। अगर अभी तक आपने अपनी लाइफ को बहुत ही ज्यादा लोगों के हिसाब से चलाया है और आपने जिंदगी को जिया नहीं है, तो आप खुलकर अपनी जिंदगी को जियोगे। और सर्विस कार्ड के साथ मुझे ऐसा भी लग रहा है कि इस हफ्ते में आप लोगों की हेल्प भी कर रहे हो गाइस। हेल्प करना बहुत अच्छी बात होती है, अगर आपके आपसे हो पाता है, आप सक्षम हैं तो आप मदद जरूर करें। और मुझे ऐसा भी लग रहा है इम्पार्शियलिटी कार्ड के साथ कि आप अपनी लाइफ में जितना आप कर सकते हैं, आप हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं कि आप अपनी लाइफ को ठीक कर सकें इस हफ्ते में, ठीक है। तो यहाँ पर यूनिवर्स ही आपके एफर्ट्स को देखकर आपको अप्रिशिएट करते हुए यहाँ पर आपकी लाइफ में एक मिरेकल भेज रहे हैं। दो चीजों पर थोड़ा सा काम कर लीजिए इस हफ्ते में गाइस। एक तो अगर आपको थोड़ा सा थोड़ा सा भी ग्रीफ आता है तो ग्रीफ में मत रहिए। दूसरा, आपको अगर ऐसा लगता है कि you know लोग हमेशा एडवांटेज ही लेंगे, तो आप इस मेंटालिटी को you know पूरी तरीके से बदल लीजिए, ठीक है। आप ऐसा सोचिए कि आपकी लाइफ में जो भी आता है वो आपके अच्छे के लिए आता है, ठीक है। एक बात याद रखिए गाइस, फिजिक्स अगर आपने पढ़ी हो तो आपको ये चीज मालूम होगी कि you know इस यूनिवर्स में हम जैसा सोचते हैं वैसा ही क्रिएट होता है। तो अगर आप अपनी रियलिटी को इस तरीके से बनाएंगे अपने माइंड के अंदर कि लोग मेरा एडवांटेज लेते हैं, तो जब आप बाहर निकलेंगे तब आप देखेंगे कि लोग वास्तव में आपका एडवांटेज ले रहे हैं। तो आप जो भी चीज क्रिएट करना चाहते हैं अपने सबकॉन्शियस माइंड को इस तरीके से प्रोग्रामिंग अपने सबकॉन्शियस माइंड की कीजिए कि आप अपने को जैसा बनाना चाहते हैं वैसा उसमें डालिए, ठीक है। आप अगर आप अपने आप को बहुत ज्यादा पावर में देखना चाहते हैं तो आप बोलिए कि मैं पावरफुल हूं, मुझे यूनिवर्स ने बहुत सारी पावर्स दी हैं और मैं किसी भी सिचुएशन को इजीली टैकल कर सकता हूं, मैं बहुत इंटेलिजेंट हूं। इस तरीके से आप अपने सबकॉन्शियस सबकॉन्शियस माइंड में वो बात बिठा लीजिए, ठीक है। अपने अपने माइंड को रीप्रोग्राम कीजिए, ठीक है। इस तरीके से आप अगर करते हैं तो आप ये दुख वाली एनर्जी से और ये एडवांटेज वाली एनर्जी से बाहर आ जाएंगे, क्योंकि अगर आप <clears throat> अपने माइंड की रीप्रोग्रामिंग करना सीख गए तो आप जैसा चाहेंगे वैसा अपनी रियलिटी को इस दुनिया में कन, you know convert कर सकते हैं। ये चीज मैं आपको यहाँ पर बता रही हूँ, ओके। चलिए और देखते हैं इस हफ्ते में क्या है। यहाँ पर वर्ल्ड का कार्ड अनफोल्ड हुआ है गाइस।
Women holding a heart, walking away, caring connection, anxiety, storm warning, <clears throat> envy, happy family, thinking man. Okay, कोई एक इंसान है गाइस, पता नहीं शायद आप इसे जानते हो ना जानते हो, ठीक है, लेकिन जो पर्सन है वो आपके बारे में काफी ज्यादा सोच रहे हैं। थिंकिंग मैन का कार्ड दिखा रहा है और मुझे ऐसा लगता है गाइस जिसके लिए आपके मन में कोई फीलिंग्स हैं या फिर जिसको आप चाहते हो अपनी लाइफ में, ऐसे किसी इंसान के साथ मैं देख रही हूँ गाइस जिनके लिए भी आपके दिल में बहुत ज्यादा चाहत है, वो इंसान आपके बारे में काफी सोच रहे हैं। थिंकिंग मैन का कार्ड है, वो आपको जानने की कोशिश कर रहे हैं, आपको पहचानने की कोशिश कर रहे हैं, काफी सोच रहे हैं आपको लेकर। और इनके साथ मुझे ऐसा लगता है कि आपका एक केयरिंग कनेक्शन है, तो डेफिनेटली यहाँ हैप्पी फैमिली बनते हुए नजर आ रही है इस हफ्ते में। मुझे ऐसा लगता है आपका रिश्ता फिक्स हो सकता है इस हफ्ते में, पॉसिबिलिटी है ये। ट्रस्ट मी गाइस, इस हफ्ते में अगर आपका रिश्ता किसी के साथ फिक्स होता है तो डेफिनेटली वो जो कनेक्शन है वो आपका केयरिंग कनेक्शन है। वो इंसान बहुत ही ज्यादा लॉयल पार्टनर है आपके लिए और यूनिवर्स ने स्पेशली उनको आपके लिए भेजा हुआ है, ठीक है, जिसके साथ भी इस हफ्ते में आपका कनेक्शन बहुत स्ट्रांग बनता है या फिर आपको ऐसा लगता है कि नहीं you know रिश्ता फिक्स हो रहा है, समथिंग लाइक that. अगर आप ऑलरेडी किसी के साथ कमिटेड हैं, ठीक है, तो उसके साथ ये कनेक्शन अच्छा हो सकता है, या फिर आप ऑलरेडी किसी के साथ मैरिड हैं। देखिए गाइस, जनरल रीडिंग यहाँ पर काफी सारे लोग हैं, तो मुझे बस यहाँ पर ये दिख रहा है कि आपकी फैमिली खुशहाल हो रही है। जिस जिस इस इस वक्त जब आप ये रीडिंग देख रहे हो, जिस व्यक्ति को लेकर आपके मन में फीलिंग्स हैं वो व्यक्ति आपके बारे में सोचते हुए नजर आ रहे हैं। ऑल्सो इस हफ्ते में मैं देख रही हूँ गाइस स्टॉर्म वार्निंग का भी कार्ड है, तो यहाँ पर ऐसा भी है गाइस कि you know आपको यहाँ पर ऐसा भी लग सकता है गाइस कि जैसे you know ये क्या हो गया, ठीक है, सडन आपको ऐसा लग सक, लग सकता है कि ये क्या हो गया, क्योंकि गाइस आप बहुत लंबे टाइम से यहाँ पर स्टॉर्म वार्निंग का कार्ड ये दिखा रहा है कि आप बहुत लंबे टाइम से एक टावर के साथ डील करते हुए आए हैं, स्पेशली अपनी लव लाइफ में, राइट। तो यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कि अभी जो मिरेकल होने वाला है उस चीज को बिलीव करना आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। एकदम सडन जब कोई मिरेकल होता है तो उस चीज को उस चीज पर बिलीव कर पाना, उसका भरोसा करना घर कर पाना is not an easy work, right. तो ये एनर्जी है।
Also walking away card के साथ गाइस यहाँ पर इस हफ्ते में मैं ये भी देख रही हूँ कि आप लोग जेलस लोगों से काफी ज्यादा दूर जा रहे हो, ठीक है, क्योंकि वो ऑलरेडी बहुत नेगेटिव हैं। अगर वो आप में नेगेटिविटी देख रहे हैं it means कि उनमें खुद में नेगेटिविटी बहुत ज्यादा है, तभी तो वो आप में नेगेटिविटी देख रहे हैं, ठीक है, क्योंकि उनकी जो मेंटेलिटी है वो एक जजमेंटल मेंटेलिटी है, ठीक है, वो काफी ज्यादा जजमेंटल है। जो इंसान दूसरों को काफी ज्यादा जज करता है अपनी सोच के अनुसार, ठीक है, आपको नहीं पता सामने वाला इंसान कैसा है, लेकिन आप उसको वैसे ही देखोगे जैसे आपके मन में पिक्चर बनी हुई है, ठीक है। तो ऐसे लोगों से आप दूरी बनाते हुए भी मुझे यहाँ पर नजर आ रहे हो, because jealous लोगों से और ऐसे लोगों से जो आपकी पीठ के पीछे अच्छा नहीं बोलते या फिर बुरा बोलते, समथिंग लाइक that, आप ऐसे लोगों से दूर जा रहे हो इस हफ्ते में। ऑल्सो मैं यहाँ पर ये देख रही हूँ गाइस कि you know देखिए एंजाइटी तो है आपको, ठीक है, एंजाइटी है, लेकिन ये एंजाइटी कहीं ना कहीं आपकी स्पिरिचुअलिटी से खत्म हो सकती है, ठीक है। वर्ल्ड का कार्ड दिखा रहा है कि आप दुनिया को अभी तक बहुत लिमिटेड समझते आए हो, ठीक है, आपने दुनिया में बस इतना ही समझा है कि बचपन था, उसके बाद फिर पढ़ाई की, फिर जॉब लगी, फिर शादी एंड अपनी फैमिली और सब खत्म, ठीक है, इतनी ही आपने you know अभी तक जर्नी को जाना है, ठीक है। बच्चों को बचपन से यही सिखाया जाता है तो बड़े तक इतना ही आप जानते हैं, लेकिन you know यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि आप स्पिरिचुअल वर्ल्ड में अगर एंट्री ले रहे हैं तो आपको जानने का मौका मिलेगा कि यहाँ पर कितनी सारी चीजें, मतलब ये पूरी तरीके से, से एक कंप्लीट कोर्स है ये, ठीक है, एक कंप्लीट कोर्स है अगर आप इसमें उतरते हैं तो, ठीक है, बहुत ज्यादा गहरा, ठीक है, बहुत गहरा समंदर। तो ये मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ लोग यहाँ पर आने में दिलचस्प हैं तो डेफिनेटली एंट्री लेते हुए भी नजर आ रहे हैं यहाँ पे। Let's see कि टैरो आपके लिए क्या बताते हैं। Queen of Swords, Two of Swords, Four of Swords, sorry Four of Cups, Hermit, King of Pentacles, यहाँ पे टेन ऑफ पेंटिकल्स भी है, Fool, Five of Wands, Sun, Emperor, <clears throat> यहाँ पे एम्प्रेस है। ओके गाइस, तो ऐसा है कि यहाँ पर अगेन डिवाइन काउंटर पार्ट की एनर्जी है। मैं बहुत दिन से रीडिंग कर रही हूँ, तीन चार दिन हो गए।
लगातार मुझे मैसेजेस मिल रहे हैं यूनियन के गाइस, ठीक है, यूनियन के मैसेजेस हैं और यहाँ पर फैमिली बन रही है, ठीक है। बार बार मुझे एक ही तरीके के मैसेजेस मिल रहे हैं गाइस, यहाँ पर फैमिली बन रही है और यूनियन है। देखिए यहाँ पर मैसेजेस इस तरीके से आए हैं कि अगर आप लोग ऑलरेडी अपने डिवाइन काउंटर पार्ट को जानते हो, आपकी उनसे उनके साथ मैरिज हो चुकी है या फिर आप ऑलरेडी उनके साथ डील कर चुके हो, तो यहाँ पर तो गाइस रीयूनियन है। और अगर आप नहीं मिले हैं अभी तक तो अब आप मिलने वाले हैं, ऐसी एनर्जी है। यूनियन है या फिर रीयूनियन है, पॉसिबिलिटी है, लेकिन जो भी है, है आपके डिवाइन काउंटर पार्ट। एम्परर और एम्प्रेस, यानी कि कंपैटिबिलिटी, फुल ऑन कंपैटिबिलिटी। मुझे बहुत सारे लोगों के लिए तो लव लाइफ में ऐसा लग रहा है कि you know universe ने आपको बहुत सारे ऑफर्स दिए यहाँ पर, चाहे लव लाइफ में हो चाहे करियर में हो, लेकिन आपने बहुत ज्यादा रिजेक्ट किए हैं यूनिवर्स के ऑफर्स। आप बहुत ही ज्यादा जिद्दी किस्म के इंसान नजर आते हो, आप you know universe से जिद करते हो कि यही चीज चाहिए मुझे, मतलब मुझे यही चीज चाहिए, ऐसी एनर्जी है। इस वक्त मुझे आप लोग काफी पावर में नजर आ रहे हो, ठीक है, काफी ज्यादा पावर में नजर आ रहे हो। और दूसरी तरफ मुझे ऐसा लगता है कि जो आपके you know partner हैं <clears throat> वो मुझे काफी अबंडेंट नजर आ रहे हैं। तो ओवरऑल आपकी लव लाइफ बहुत अच्छी जाने वाली है। और ऊपर से यहाँ पर सन का कार्ड है, तो आप अगर किसी जॉब को यहाँ मैनिफेस्ट कर रहे हैं, किसी गवर्नमेंट जॉब को या फिर किसी ड्रीम जॉब को, तो ये चीज पॉसिबल है इस हफ्ते में कि आपका उसका जो रिजल्ट है, जो वेटिंग पर था, वो आपके फेवर में आएगा, ठीक है। ऐसा कोई रिजल्ट अगर आप वेटिंग में थे उस रिजल्ट के लिए, तो मुझे ऐसा लगता है कि वो रिजल्ट आपके फेवर में आएगा। जो भी आपकी लाइफ में ऑब्स्टिकल्स थे वो रिमूव हो रहे हैं इस हफ्ते में। ऑल्सो आप एक नई जिंदगी शुरू करने वाले हो जहां पर आपकी फैमिली बन रही है, ठीक है। यहाँ पर बहुत सारे लोग फैमिली को लेकर काफी ज्यादा डिस्टर्ब रहते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर हैप्पी फैमिली बन रही है, आपकी पर्सनल लाइफ ठीक हो रही है। सन कार्ड के साथ आपकी प्रोफेशनल लाइफ भी ठीक होते हुए नजर आ रही है, ठीक है। बेबी मैनिफेस्ट कर रहे हो गाइस तो वो भी पॉसिबल है विद सन कार्ड। यहाँ पर मुझे बेबी नजर आ रहा है, तो डेफिनेटली यहाँ पर अगर आप लोग बेबी मैनिफेस्ट कर रहे हो तो बेबी भी आपकी लाइफ में आ रहा है। एक लग्जरी लाइफ की तरफ आपका जो you know कदम है वो आगे बढ़ने वाला है, ये एनर्जी है। यहां से देखते हैं, उसके बाद हम एंजल गाइडेंस लेंगे। Waiting game, sun and sacrifice, spiritual strength, obstacles and challenges, light. देखिए गाइस, यहाँ पर आप लोगों ने बहुत ज्यादा पेशेंस रखा, वेट किया, आपने स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ बनाई, आपने ऑब्स्टिकल्स को क्रॉस किया, आपने चीजों को सेक्रीफाइस किया। जैसे लग रहा है कि यूनिवर्स ने भर भर कर आपकी परीक्षा ले ली यहाँ पे, ठीक है। आपको बहुत ज्यादा टेस्ट कर लिया, आप आप बहुत होप बनाए रहे, आपने बहुत ज्यादा वेटिंग एनर्जी में रहे आप, आपको बहुत सारा सेक्रीफाइस करना पड़ा, लेकिन लास्ट में you know यहाँ पर होप है और लाइट है। तो मतलब ये है कि यहाँ पर इस हफ्ते में आपकी लाइफ में लाइट आ रही है। आपने जो कुछ भी सेक्रीफाइस किया है उन सब, देखिए गाइस, अगर आपने कहीं कुछ सेक्रीफाइस किया है, आपने कहीं पर कुछ भी इन्वेस्ट किया है, अगर आपने एक छोटी सी चीज भी कहीं इन्वेस्ट की है तो आउटकम देती है, ठीक है। तो आप बस ये हो सकता है कि यूनिवर्स थोड़ा सा टेस्ट लेने के बाद आपकी लाइफ में चीजों को खोलें, लेकिन <clears throat> ये यकीन मानिए कि जब वो देंगे ना तो हाथों पर गिनती नहीं होगी, ठीक है। अगर आपका टेस्ट यहाँ पर लिया गया है तो जब वो देने पर आएंगे ना तो हाथों पर गिनती नहीं कर पाओगे गाइस। लिख लो मेरी ये बात कहीं पर आज, और जब मिलने लगे ना तो मेरे कमेंट सेक्शन में लिख जाना कि मैम आपने कहा था कि जब यूनिवर्स देने पर आते हैं ना तो गिनती नहीं होती है चीजों की। ट्रस्ट कीजिए बस, ईश्वर और you know universe, ये ट्रस्ट से मिलते हैं, ये जज जज करने से नहीं मिलते, ये आपके लॉजिक लगाने से नहीं मिलते कि आप लॉजिक लगाएंगे तो आपको दिखाई देंगे, ठीक है। लेडी पोर्शिया, लॉर्ड गणेशा, यहाँ पर है होली एमेथिस्ट। यहाँ पर आपसे कहा जा रहा है divine order, do what you feel is right, an important lesson is unfolding. फिर से कोई लेसन आपकी लाइफ में इस हफ्ते में खुल रहा है, उस लेसन को तुरंत से लर्न कीजिए। जो भी हो रहा है डिवाइन ऑर्डर पर हो रहा है, इस चीज को बिलीव कीजिए और वही कीजिए जो सच है, ठीक है। यहाँ पर बहुत सारे लोग हैं जिनके इंट्यूशंस बहुत अच्छे हैं, तो आपको अपने इंट्यूशंस को ट्रस्ट करने का स्ट्रॉन्ग मैसेज यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। कोई भी अगर आपको आ, किसी बात से आप इन्फ्लुएंस होते हैं, कोई आपको बहकाने की कोशिश करता है, तो ये बात ध्यान रखिए कि आपके इंट्यूशंस आपको गाइड करते हैं, तो एक बार सुने अपने अंतर्मन की आवाज को। Lord Ganesha, infinite abundance, obstacles are being removed, spiritual support and connections are increasing. तो आपके पास देखिए स्पिरिचुअल सपोर्ट तो है ही गाइस, ठीक है, यूनिवर्स तो आपको सपोर्ट करते ही है, इसके अलावा आपको ऐसे कनेक्शन भी दिए जा रहे हैं धरती पे जो आपको सपोर्ट कर सके, ठीक है। तो आपकी लाइफ से ऑब्स्टिकल्स रिमूव हो रहे हैं। इसके अलावा holy amethyst, divine alchemy, move beyond current challenges, focus on what you desire. यहाँ पर ये आपसे कह रहे हैं कि करंट चैलेंजेस जो भी आपकी लाइफ में उसके परे रहकर सोचो, चैलेंजेस के ऊपर जाकर सोचो, focus on what you desire. और इस चीज पर फोकस करें इस समय कि आप क्या चाहते हैं अपनी जिंदगी से, क्या आपकी चाहत है। लिखिए, एक पेपर लीजिए और उस पर लिखिए अगले दो साल में आप अपनी जिंदगी कैसी चाहते हैं, फिर उसको मैनिफेस्ट कीजिए, विजन बोर्ड तैयार कीजिए, राइट। यहाँ पर cosmic gateway, Horus, your thoughts are magnetic and powerful, miraculous changes are coming. देखिए इस वक्त आप जैसे भी थॉट्स यूनिवर्स में भेज रहे हैं, आपके जो थॉट्स हैं वो काफी मैग्नेटिक और पावरफुल हैं, वो हर वो चीज अट्रैक्ट करेंगे इस वक्त जो आप सोच रहे हैं। तो अपने थॉट्स पर कंट्रोल कीजिए, वही सोचिए जो आप अपनी लाइफ में चाहते हैं, राइट गाइस। सो ये है आपकी रीडिंग। I hope आपको ये रीडिंग पसंद आई हो। अगर आपको ये रीडिंग पसंद आई है तो गाइस प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you guys.